चलिए, ये है आपका currentaffairs का सेशन। मैंने आपको बोला था कि uppcs और roaro 2021 का जो होने वाला है उसका current मैं आपको कवर कराऊंगा। roaro का पेपर तो आपका 1 अगस्त को है अभी, तो इसके लिए अभी मैं आपको दिसंबर 2020 से और जब तक ये पेपर होगा तब तक का पूरा currentaffairs जो भी है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वो मैं डिटेल में आपको कवर कराऊंगा, जिससे आपका uppcs का भी currentaffairs का पार्ट कवर हो जाए। ये है मेरा channel civil services with Alok। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जो रेड वाला बटन है उसको प्रेस कर दें और इधर एक नोटिफिकेशन बेल आएगी उसको भी प्रेस कर देंगे, जिससे जो भी मैं वीडियो अपलोड करूं उसका मैसेज आप तक पहुंच सके। चलिए, ये currentaffairs का ही टॉपिक था उस समय दिसंबर का। राज्यपाल, जो आपका संविधान का आर्टिकल 174 है, अनुच्छेद 174 में क्या लिखा है कि राज्यपाल द्वारा अधिवेशन हेतु विधानमंडल सदन को आहूत करना। मतलब जो राज्य का विधानमंडल है, जो आपका राज्य का विधानमंडल है, उसके सदन को शुरू करने के लिए, उसके जिसको हम बोलते हैं अधिवेशन, तो उसके अधिवेशन को शुरू करने के लिए राज्यपाल उसको बुलाएगा। अधिवेशन शुरू करने के लिए राज्यपाल आहूत करना मतलब आहूत करने का मतलब है कि सदन को बुलाना, सदन की बैठक को बुलाना। अनुच्छेद 163 ये इसमें क्या है, तो सदन को राज्यपाल अपने मर्जी से अपनी विवेकाधीन शक्तियों का प्रयोग करके नहीं बुलाएगा। सदन बुलाने के लिए मंत्रिमंडल की सलाह चाहिए। जब राज्य का मंत्रिमंडल जब सलाह देगा राज्यपाल को, तभी वो सदन को बुलाएगा। अब देखिए, राज्यपाल द्वारा विवेकाधीन निर्णय, अगर कोई राज्यपाल अपने विवेक से कोई निर्णय लेता है तो उसको न्यायालय में चुनौती दी जा सकती है। राज्यपाल की नियुक्ति, उसकी शक्तियां, उसके कार्यकाल से संबंधित जो अनुच्छेद है वो अनुच्छेद 153 से लेकर एक सौ बासठ तक है। अनुच्छेद एक सौ तिरपन से बासठ के बीच में क्या है, तो राज्यपाल की नियुक्ति कैसे होगी, उसकी शक्तियां क्या है, उसका कार्यकाल क्या होगा। राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है, तो राष्ट्रपति करता है। अनुच्छेद 155 में इसका प्रावधान है, उसमें कहा गया है कि राष्ट्रपति की मुहर लगे आज्ञा पत्र के माध्यम से राज्यपाल की नियुक्ति होगी। अनुच्छेद 356 क्या है, आर्टिकल 356, तो जब राज्य, राज्य का शासन, जब राज्यपाल को ये महसूस हो जाए, जब उसको ये मालूम चले कि राज्य का जो शासन है वो संवैधानिक प्रावधानों के अनुसार नहीं चल रहा है, तो वो लिखित रूप में सिफारिश करेगा राष्ट्रपति को, और राष्ट्रपति अनुच्छेद 356 के तहत राज्य में राष्ट्रपति शासन लागू कर देगा, केंद्र का शासन लागू हो जाएगा। फुल्ली ऑटोमेटेड जो आपकी मेट्रो है, भारत की पहली पूर्णतः स्वचालित मेट्रो, वो 28 दिसंबर 2020 को इसका उद्घाटन किया गया है। और इसका उद्घाटन किसने किया है, तो हमारे प्रधानमंत्री जी ने। और ये मेट्रो लाइन कहाँ से कहाँ तक चलेगी, तो दिल्ली में मेजेंटा लाइन पे चलेगी आपकी, जनकपुरी वेस्ट से बॉटनिकल गार्डन, ये आपका नोएडा में है और ये आपका वेस्ट दिल्ली में है।
तो ये जो आपकी मैजेंटा लाइन है, ये जो पहली फुली ऑटोमेटेड है, स्वचालित मेट्रो है, ये कहाँ से कहाँ तक? तो वेस्ट दिल्ली के जनकपुरी से नोएडा के बॉटनिकल गार्डन तक चलेगी। एयरपोर्ट एक्सप्रेस लाइन पर आपका एक कार्ड है, ये नेशनल कॉमन मोबिलिटी कार्ड, जिस प्रकार से मेट्रो कार्ड होता है उसी प्रकार से ये एक कार्ड है जिसमें बहुत सारी सुविधाएं आपको मिलेंगी, इसका विस्तार किया गया है। 2014 में हमारे पास, हमारे देश में 5 शहरों में ही मेट्रो थी और अभी 2021 चल रहा है, 2020 तक या 21 अभी अभी भी 18 शहरों में मेट्रो का कार्य चालू हो चुका, मतलब 18 शहरों में मेट्रो का मेट्रो गतिमान है 18 शहरों में, बाकी अभी कंस्ट्रक्शन जो चल रहा है वो शहर अलग हैं। ये आपका क्या है कि देखिए 13 करंटली क्या है, 13 जो आपके हैं वो मेट्रो सिस्टम्स हैं आपके, 13 मेट्रो सिस्टम हैं 13 सिटीज़ में। और अगर हम बात करेंगे कि कितनी मेट्रो शहर हैं तो सिटीज़ हैं 18, मतलब 18 मेट्रो शहर हैं और 13 मेट्रो सिस्टम है। जैसे आपका एक मेट्रो सिस्टम क्या है, दिल्ली मेट्रो एक मेट्रो सिस्टम है, ये दिल्ली को तो मेट्रो की सुविधा प्रोवाइड ही कराता है, लेकिन ये गुड़गांव, नोएडा, गाजियाबाद, फरीदाबाद और बहादुरगढ़, ये 5 अन्य शहरों को भी ये मेट्रो की सुविधा उपलब्ध कराता है। तो अगर शहर पूछेगा कि कितने शहरों में मेट्रो ऑपरेशनल है, काम कर रहा है, तो होगा 18 शहर। अगर सिटीज़ पूछेगा मतलब कि ये रैपिड ट्रांजिट या इसे कह सकते हैं मेट्रो सिस्टम कितने शहरों में है, तो तेरह, तेरह सिटीज़ में। ये ड्राइवरलेस ट्रेन है जो अभी मैंने बताया, मेजेंटा लाइन में चलेगी और ये जनकपुरी वेस्ट, वेस्ट दिल्ली में है। इसको कहाँ से कनेक्ट करेगी, तो बॉटनिक, बॉटनिकल गार्डन आपका कहाँ है, Noida. PM Modi launches India's first driverless metro train in Delhi. अब देखिए न्यूमोसिल क्या है आपका, न्यूमोसिल तो ये पहली पूर्ण स्वदेशी वैक्सीन है आपकी, Pneumococcal conjugate vaccine, pneumococcal conjugate vaccine PCV, इसको 2020 जुलाई 2020 में भारतीय औषधि महानियंत्रक द्वारा लाइसेंस दिया गया है। अभी 2020 जुलाई में, एक साल पहले इसको भारतीय औषधि महानियंत्रक के द्वारा लाइसेंस दिया गया था। न्यूमोसिल एक वैक्सीन है और इसका विकास किसने किया है, तो आपका एस I आई जो पुणे में है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया कहाँ पे है, तो पुणे में है, और इसके द्वारा विकास किया गया है। और किसके सहयोग से, तो पाथ जो है एक आपका एनजीओ है, सिएटल अमेरिका में है ये पाथ, गैर लाभकारी वैश्विक स्वास्थ्य संगठन है पाथ, और Bill and Melinda Gates Foundation के सहयोग से ये कौन सी है, तो अमेरिकी निजी संस्था है Bill and Melinda Gates Foundation. ये वैक्सीन किस पे काम करेगी, तो न्यूमोकोकल जो आपके जीवाणु हैं, बैक्टीरिया हैं, उनको लक्षित करती है, और इन बैक्टीरिया निमोनिया का कारक है, मेनिनजाइटिस, सेप्सिस आदि बीमारियों का कारक है। अब देखिए जो न्यूमोकोकल डिजीज़ है आपकी, वो किसके द्वारा होती हैं? तो बैक्टीरिया के द्वारा। और इन्हीं न्यूमोकोकल डिसीज़ जो बैक्टीरिया के द्वारा होती हैं उन्हीं को रोकने के लिए आपकी न्यूमोसिल आपकी वैक्सीन बनाई गई है। पहली पूर्ण स्वदेशी वैक्सीन है न्यूमोसिल, जो बैक्टीरिया से जो बीमारियां होती हैं, जैसे आपका स्ट्रेप्टोकोकस निमोनिया है, तो ये आपका एक कारक है बीमारी का बैक्टीरिया के द्वारा, तो न्यूमोसिल उसमें आपका कारगर होगा। एडॉप्ट हेरिटेज, अपनी धरोहर अपनी पहचान प्रोजेक्ट के तहत एडॉप्ट हेरिटेज, हेरिटेज जो आपका है वो एडॉप्ट लेने की एक योजना है। तो 27 सितंबर 2017 को पर्यटन दिवस के अवसर पर ज्वाइंट है ये किसका, तो पर्यटन मंत्रालय, संस्कृति मंत्रालय, ASI archaeological survey of India और जिस राज्य में वो हेरिटेज है वो या यूनियन टेरिटरी में हेरिटेज है तो उसके साथ मिलके ये एक इन सबका सहयोगात्मक प्रयास है। इसका उद्देश्य क्या है, तो जो स्थल हैं आपके, जो आपके हेरिटेज हैं, विरासत स्थल, उन स्थलों पर सुविधाओं का विकास और पर्यटन के अनुकूल बनाना, उन स्थलों का विकास करना ताकि पर्यटन को बढ़ावा दिया जा सके और एक सरकार की इनकम हो सके। पाँच वर्ष के लिए कोई भी एक हेरिटेज को गोद ले सकता है। कौन कौन ले सकता है, तो आपका कोई प्राइवेट कंपनी, निजी कंपनी, कोई पीएसयू सार्वजनिक क्षेत्र की कंपनी, कोई व्यक्ति के द्वारा, कोई एनजीओज के द्वारा आदि के द्वारा। और जो भी ये गोद लिया, गोद लेगा किसी भी हेरिटेज को, उसको स्मारक मित्र कहा जाएगा। अब बोली के आधार पर हेरिटेज को दिया जाएगा, अडॉप्ट किया जाएगा और बोली वित्तीय नहीं होगी बल्कि सुविधाओं के विकास के आधार पर बोली लगेगी। अब पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए कुछ अन्य योजनाएं देख लेते हैं, ठीक है। देखो अपना देश, ये भी अब पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए योजना है। आइकॉनिक टूरिस्ट साइट, प्रतिष्ठित पर्यटक स्थल, ये भी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए एक योजना है। स्वदेश दर्शन पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए है। एक है प्रसाद योजना, ये भी पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए। तो ये योजनाएं कभी पूछा जाता है कौन सी योजना पर्यटन के लिए है या किसके लिए है, तो आप याद रखिएगा। प्रसाद क्या है? Pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive, तीर्थ यात्रा कायाकल्प और आध्यात्मिक हेरिटेज ऑगमेंटेशन ड्राइव है। Pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive. चलिए मोनपा देख लेते हैं क्या है। तो ये एक हैंडमेड जो आपका कागज है, पेपर है, वो है मोनपा, हस्त निर्मित कागज निर्माण इकाई है। ये स्थानीय भाषा में इसे क्या बोलते हैं, तो मोनसुगु बोलते हैं स्थानीय भाषा में। अरुणाचल प्रदेश के जो अरुणाचल, अरुणाचल प्रदेश है उसका जो आपका तवांग जिला है वहाँ की ये स्थानीय कला है मोनपा, हाथ से बनाने वाले पेपर। जो आपका खादी ग्रामोद्योग आयोग है, के वी आई सी जो है, तो इसके द्वारा शुरुआत की गई है इसकी। सांविधिक निकाय है ये खादी एवं ग्रामोद्योग आयोग जो है एक सांविधिक निकाय है और MSME, ministry of MSME के अंतर्गत ये आता है।
ये आपकी स्थानीय परंपरागत कला है मोनपा, अभी बताया मैंने। सुग सेंग, सुग सेंग नामक एक स्थानीय पेड़ की छाल से बनाया जाता है पेपर। देखिए केवीआईसी जो है खादी ग्राम उद्योग आयोग, उसने मोनपा हैंडमेड पेपर बनाने की एक यूनिट बनाई है ताकि इसको विलुप्त होने से, ये है मोनपा आपका, ताकि इसको विलुप्त होने से बचाया जा सके और स्थानीय स्तर पे जो लोकल लोग हैं उनको इसमें शामिल किया जा सके, अट्रैक्ट किया जा सके मोनपा की ओर और उनको इनकम का एक स्रोत दिया जा सके। और तवांग में दो और लोकल क्राफ्ट हैं तवांग के, handmade pottery and handmade furniture. तो आपका मोनपा इंपॉर्टेंट है, हैंडमेड पेपर है ये। मोनपा क्या है तो हैंडमेड पेपर है। अब इंडिया की पहली फर्स्ट लिथियम रिफाइनरी कहाँ पे शुरू की जा रही है? तो ये गुजरात में सेटअप की जा रही है। और कौन सेटअप कर रहा है? तो है मणिकरण पावर लिमिटेड। जो आपका मणिकरण पावर लिमिटेड है वो पहली लिथियम रिफाइनरी जो है वो रिफाइनरी वो सेट कर रहा है गुजरात में। ये देख लीजिए यहाँ पे है, ये आपका गुजरात का एरिया है, ठीक है। और ये आपका जो है क्या है, Manikaran power limited. Lithium highly reactive होता है, इसलिए ये फ्रीली नहीं पाया जाता, ये कहीं भी नेचर ने इसे फ्रीली नहीं दिया है, ये कंपाउंड्स में पाया जाता है, मिश्रित रहता है। कंपाउंड क्या है, दो या दो से अधिक यौगिक जब आपस में मिले रहते हैं कंपाउंड बनते हैं, तो हाईली रिएक्टिव होता है। और ये मिनरल ऑयल में स्टोर किया जाता है। इसको स्टोर किसमें करेंगे, लिथियम को मिनरल ऑयल में। अब चलिए कुछ आईसीसी के दशक डिकेड अवार्ड्स देख लेते हैं। ICC male cricketer of the decade award, जो दशक अवार्ड है 10 साल में दिया जाता है, तो किसको मिला है? ICC male cricketer of the decade Virat Kohli को दिया गया है। और जो ये अवार्ड दिया जाता है उस अवार्ड का नाम क्या है, डिकेड अवार्ड जो दिया जाता है, sir Garfield Sobers award, sir Garfield Sobers award. Female को जो ICC female cricketer of the decade वो अवार्ड जो दिया जाता है उस अवार्ड का नाम क्या है, तो Rachael Heyhoe Flint award, Rachael Heyhoe Flint award ये किसे दिया गया है, एलिस पेरी, ये ऑस्ट्रेलिया की हैं। ICC spirit of the cricket award of the decade, decade का जो spirit of the cricket award है वो किसे दिया गया है, महेंद्र सिंह धोनी को। ICC test player of the decade किसे दिया गया है, दशक का टेस्ट प्लेयर कौन है, स्टीव स्मिथ ऑस्ट्रेलिया। और ICC T twenty player of the decade, test player और टी ट्वेंटी टेस्ट प्लेयर में दिया गया है स्टीव स्मिथ को, T twenty player of the decade दिया गया है रशीद खान को। अब देखिए आर्या राज, आर्या राजेंद्रन कौन है, तो ये सबसे युवा, देश की सबसे युवा महापौर है, 21 वर्ष की हैं, अभी मात्र 21 वर्ष की हैं। और केरल का जो आपका नगर निगम है तिरुवनंतपुरम, तो तिरुवनंतपुरम नगर निगम की ये महापौर है, मेयर हैं, देश की सबसे युवा महापौर हैं आर्या राजेंद्रन केरल राज्य में।
ये तो हम देख चुके हैं, भारत की पहली रिफाइनरी गुजरात में है। अब मेरा गांव मेरा पहल एक है, क्या है ये? तो आईसीएआर भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की पहल पर यह शुरू किया गया है। मेरा गांव मेरा गौरव के तहत गोवा, गोवा के कुछ गांव में कचरा निपटान हेतु ग्राम पंचायत के मार्गदर्शन में अभियान चलाया गया है। मेरा गांव मेरा गौरव के तहत ही ये अभियान चलाया गया है गोवा में। आईसीएआर कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय के तहत एक स्वायत्त संगठन है। कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय है, उसके तहत आईसीएआर एक स्वायत्त संगठन है और 2015 में मेरा गांव मेरा गौरव की शुरुआत की गई थी। इसका उद्देश्य क्या है इस प्रोजेक्ट का, जो हमारा ये है मेरा गांव मेरा गौरव, तो इसका उद्देश्य है कि वैज्ञानिकों को उनकी सुविधा के अनुसार गांव का चयन करना और वहां पर या तो वो निजी यात्रा कर लें या टेलीफोन के माध्यम से क्या करना है, तो उस गांव की तकनीकी और कृषि से संबंधित जानकारी उस गांव के लोगों को देना है और उस गांव का विकास करना है। किसान और वैज्ञानिक को सीधे संपर्क में लाना है, जिससे कि लैब टू लैंड प्रक्रिया को तेज करना है, सीधे लैब टू लैंड प्रोसेस को तेज करना है। यहाँ पे इसका मेन उद्देश्य क्या है, बस यही है कि आपका लैब टू लैंड प्रोसेस को तेज करना है, किसानों को और वैज्ञानिकों को साथ में मिला देना है आपस में, वो एक दूसरे की समस्याएं, मतलब वो जो वैज्ञानिक है वो किसानों की समस्याएं समझ के उसका निराकरण करेंगे, चाहे तो वो निजी यात्रा के द्वारा वहाँ चाहे तो पहुँचे, मतलब सरकारी खर्च पे नहीं, निजी यात्रा हो, चाहे तो टेलीफोन के माध्यम से। आत्मा क्या है? ATMA आत्मा कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन एजेंसी है ये, कृषि प्रौद्योगिकी प्रबंधन एजेंसी ये एक पंजीकृत रजिस्टर्ड पंजीकृत संस्था है। जिला स्तर पर डिस्ट्रिक्ट लेवल पर ये प्रौद्योगिकी के प्रसार के लिए उत्तरदायी है। आत्मा जो आपकी एजेंसी है ये 2005-6 में शुरू की गई थी। इसकी फंडिंग कौन करता है? तो सेंटर 90% करता है और स्टेट 10%। आत्मा एक रजिस्टर्ड सोसाइटी है। ये किस लिए रिस्पॉन्सिबल है? तो टेक्नोलॉजी डिसी डिसमिनेशन मतलब प्रसार करने के लिए, टेक्नोलॉजी का प्रसार करना एट द डिस्ट्रिक्ट लेवल, जो आपके डिस्ट्रिक्ट लेवल है जिला स्तर पर टेक्नोलॉजी का डिसमिनेशन करना है, कौन करेगा? तो आत्मा। और इसका जो चेयरमैन है डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, जो इसका बोर्ड का चेयरमैन है वो डीएम होता है, डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर होता है। गावी बोर्ड, गावी बोर्ड क्या है? तो ग्लोबल वैक्सीन अलायंस है ये, global alliance for vaccine and immunisation. केंद्रीय स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन ये गावी बोर्ड के सदस्य हैं। 20 मई 2020 में हर्षवर्धन, डॉक्टर हर्षवर्धन को डब्ल्यू एच ओ के कार्यकारी बोर्ड का अध्यक्ष बनाया गया है। इसकी सदस्यता दो वर्ष के लिए होती है। 1 जनवरी दो हज़ार इक्कीस से 31 दिसंबर 2021 तक भारत इसका सदस्य है।
इस बोर्ड की सदस्यता। अंतर्राष्ट्रीय संगठन है ये, गावी बोर्ड कौन है? अंतर्राष्ट्रीय भाई, ग्लोबल वैक्सीन अलायंस है तो अंतर्राष्ट्रीय संगठन है। 2000 में स्थापित किया गया था, वैश्विक वैक्सीन गठबंधन है ये। इसके भागीदार कौन कौन से हैं? तो वर्ल्ड बैंक आपका, विश्व bank, W H O, UNICEF, Bill and Melinda Gates Foundation. ये करता क्या है? तो गरीब देशों में रहने वाले बच्चों के लिए नए और अप्रयुक्त टीकों की समान पहुंच सुनिश्चित करने हेतु साझा लक्ष्य के साथ सार्वजनिक और निजी क्षेत्र को एक साथ लाता है। वैक्सीन अलायंस है ये, वैक्सीन प्रोवाइड कराता है। देख लेते हैं मोरिंगा पाउडर क्या होता है। देखिए मोरिंगा या सहजन बोलते हैं, सहजन आप लोग जानते होंगे। मोरिंगा कहते हैं सहजन उत्पाद के निर्यात को बढ़ावा देना है, ठीक है, सहजन के उत्पाद के, जो सहजन है इसके निर्यात को बढ़ावा देना है। कृषि और प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण एपीडा जो आपका है द्वारा निजी संस्थाओं को सहायता दी जा रही है जिससे कि जो सहजन का निर्यात है उसको बढ़ावा दिया जा सके। वैश्विक स्तर पर इसके पाउडर भी इसका बनता है, सहजन का तेल बनता है और फूड फोर्टिफिकेशन या फूड इनरिचमेंट में प्रयोग किया जाता है, फूड इनरिचमेंट में इसका प्रयोग किया जाता है। तो वैश्विक स्तर पर बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है सहजन का, इसीलिए सहजन के निर्यात को, चूँकि इसकी डिमांड है, इसके निर्यात को बढ़ावा देना देने के लिए इसी को एपीडा के माध्यम से निजी संस्थानों और निजी संस्थानों को सहायता दी जा रही है जिससे इसके निर्यात को बढ़ावा दिया जा सके। मोरिंगा पाउडर हम बोलते हैं सहजन के पाउडर को, ठीक है, मोरिंगा पाउडर या सहजन का पाउडर। इसके पोषण और औषधीय गुण के कारण इसकी मांग बहुत अधिक है, इसीलिए इसके निर्यात को बढ़ावा देने के लिए निजी क्षेत्र को एपीडा जो है वो सहयोग कर रहा है। अब ये तो है हमारा आज का वीडियो, ये आपका current का पार्ट वन है, आज current का पार्ट वन है। अब इसी तरह से पार्ट टू थ्री फोर हम लाते रहेंगे। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब कर दें और ये नोटिफिकेशन बेल है इसको प्रेस कर दें जिससे हमारी आने वाली वीडियो का मैसेज नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।